बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज इस DAX के लेक्चर के अंदर यानी कि data analysis expression के लेक्चर के अंदर हम बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो अंडरस्टैंड करने वाले हैं कि data analysis expression को कैसे Power BI और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर यूज़ किया जाता है और इन दोनों की इंपॉर्टेंस क्या है whenever you are using this expression language in Power BI, Microsoft Excel, even though there are many other Microsoft की जो सॉफ्टवेयर्स हैं उनके अंदर ये यूज़ किया जाता है। ख़ासतौर पर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और बड़े बड़े डेटा के मॉडल्स को क्रिएट करने के लिए DAX को यूज़ किया जाता है। कल के लेक्चर में, कल की लाइव स्ट्रीम के अंदर हमने काफ़ी कुछ देखा और उसमें जो चीज़ें हमने सीखी हैं उसको भी हम देखने वाले हैं और आज हम थोड़ा सा एडवांस लेवल पे भी मूव करेंगे। टाइम ज़ाया किए बिना आपके सामने लाता हूँ जनाब DAX। DAX क्या होता है? बेसिकली data analysis expression को बोला जाता है और इसकी डेफिनेशन हमने कल देखी भी थी, जिसके अंदर हमने देखा था कि data analysis expression और DAX ये फार्मूला लैंग्वेज होती है that is used primarily in Excel Power Pivot and Microsoft Power BI to create custom calculation and analysis. तो DAX को हम यूज़ कैसे करते हैं और इसकी सिंटैक्स क्या होती है, हमने कल देखा था कि कुछ ऑपरेटर्स को हम यूज़ करते हैं जैसे plus, minus, multiplication, division, caret sign को एक्सपोनेंट बोला जाता है and some other arithmetic operators, comparison operators हम ये वाले यूज़ करते हैं, टेक्स्ट ऑपरेटर हम ये वाला यूज़ करते हैं, लॉजिकल ऑपरेटर्स के लिए हम ये वाले ऑपरेटर यूज़ करते हैं। इसके बाद क्या होता है, हमारे पास DAX के ऑपरेटर्स को यूज़ करके हम एक्सप्रेशन को लिखते हैं। कल हमने ये भी देखा था कि हम DAX के फंक्शंस और एक्सेल के फंक्शन को किस तरीके से डिफरेंटली हम देख सकते हैं। से फॉर एग्जांपल ये एक्सेल का फंक्शन है जिसके अंदर सम, सेल रेंज लिख देते हैं और DAX के फंक्शन यानी कि DAX का जो एक्सप्रेशन होता है उसको हम इस तरीके से लिख देते हैं। आज हम कुछ DAX के बेसिक कंपोनेंट्स, बेसिक फंक्शंस को भी देखेंगे और DAX को किस तरीके से हम हल कर सकते हैं डिफरेंट तरीकों को यूज़ करके, वो भी हम देखने वाले हैं। और मैं Power BI पे इस पर इसमें स्टार्ट लूँगा एंड then आहिस्ता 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 हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे भी इसे यूज़ करने वाले हैं। कल मैंने आपको ये भी बताया था पिछले लेक्चर के अंदर कि DAX की measures एंड calculated columns जो हैं इनमें किस तरीके से हम फ़र्क देखते हैं और DAX को कैसे यूज़ किया जाता है। ठीक है, आज यहीं से हम आगे चलेंगे। सबसे पहली चीज़ यह है कि DAX को कैसे यूज़ करते हैं और DAX हमारे जो एनालिसिस है, डेटा एनालिसिस या डेटा एनालिस्ट के लिए क्यों और किस वजह से ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप गौर करें यहाँ पे तो हमारे पास बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ DAX कुछ इस तरीके से होती है। DAX का मेथड क्या होता है या फंक्शन जो होते हैं DAX के, data analysis expression के, वो फॉलो करते हैं एक सिंटैक्स को। सिंटैक्स क्या होती है, जैसे आप एक फंक्शन का नाम लिखते हैं, वो सम हो सकता है, वो कोई भी फंक्शन हो सकता है, और फिर आर्गूमेंट देते हैं कि इस फंक्शन ने किसके ऊपर लगना है, यानी कि function name and then bracket के अंदर हम लिखते हैं आर्गूमेंट्स। ठीक है, लेफ्ट साइड पे जो चीज़ होगी उसे फंक्शन बोला जाता है और राइट साइड पे जो हमारे पास ब्रैकेट्स के अंदर होगी इसे बोला जाता है आर्गूमेंट्स। तो फंक्शन एंड आर्गूमेंट ये दो चीज़ों पर मिलकर DAX की बेसिक स्ट्रक्चर बनती है। इसकी एक एग्जांपल आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास इस जगह पे, अगर मैं दोबारा से यहाँ पे लेके जाऊँ, आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे कुछ DAX के जो बेसिक फंक्शन है वो दिए हुए हैं। जस्ट अ मिनट।
यहाँ पे हमारे पास सम दिया हुआ है, ठीक है, और टेबल का नाम हम देंगे, जो भी टेबल को हम इंपोर्ट करेंगे, एंड देन कॉलम का नाम देंगे तो उसका सम आ जाएगा। So this will be our example. Sum is the DAX function, ये फंक्शन है, सम एक्स भी हो सकता है, सम अदर थिंग्स भी हो सकती हैं। And then we have table and column जिसे हम आर्गूमेंट बोलते हैं। तो DAX का एक्सप्रेशन कुछ इस तरीके से लगता है, फंक्शन नेम एंड आर्गूमेंट। इसके बाद हमारे पास DAX measures and calculated columns होते हैं। ये दोनों क्या चीज़ें हैं, कल भी मैंने इसके बारे में बताया था, आज दोबारा से हम इसको डिस्कस करेंगे कि DAX measures क्या होती हैं और DAX के columns जो हैं उनको हम किस तरीके से देखते हैं। DAX measures हमारे पास जो होती हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती हैं, क्योंकि DAX measure के अंदर हम मल्टीपल चीज़ों को कैलकुलेट करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास दो प्राइमरी तरीक़ेकार होते हैं DAX को यूज़ करने के, ठीक है, Power BI एक्सेल में। एक होता है हम DAX की मेजर बना लें, कोई कैलकुलेटेड मेजर बोला बना लें, या हम पूरे का पूरा कॉलम को कैलकुलेट कर लें। कल भी मैंने बताया था कि measures are dynamic calculation based on user interactions with the report, often involving aggregation influenced by filter context. For example, मेरे पास पूरे महीने की मैंने सेल को जब काउंट करना है तो मैं टोटल सेल उसको जब काउंट करूंगा एक वैल्यू के अंदर, नॉट मल्टीपल वैल्यूज, बल्कि सिर्फ एक वैल्यू, पूरे टेबल की एक वैल्यू, उसको हम कैलकुलेटेड मेजर बोलते हैं, यानी कि एक क्वांटिटी। जैसे वो नवाजुद्दीन सिद्दीकी कहता है ना, डैश एक मच्छर, सेम वही चीज़ है यहाँ पे, एक कैलकुलेटेड मेजर, ठीक है। अब कैलकुलेटेड मेजर में सिर्फ एक क्वांटिटी होगी, ठीक है। एंड देन हमारे पास आता है कैलकुलेटेड कॉलम। उसके अंदर क्या होता है, these are static columns added to the data model. ये कॉलम होता है जो डेटा के अंदर हम ऐड करते हैं। कैलकुलेटेड रो बाय रो, हर रो की सेपरेट वैल्यू होती है, हर रो की सेपरेट वैल्यू होगी इसके अंदर, and typically used for intermediate results और कॉलम बेस्ड लॉजिक, ठीक है। ये बेसिकली इस तरीके से हम यूज करते हैं। इसके अंदर भी ये वाला फॉर्मूला यूज होता है टोटल मेजर के अंदर भी, और DAX का फंक्शन यूज होता है और उसका आर्गूमेंट यूज होता है। सेम चीज यहाँ पे भी होती है डिस्काउंटेड अमाउंट का। अगर हम नया कॉलम बना रहे हैं तो उसके नीचे क्या होगा, सेल्स अमाउंट आएगी, सेल्स डिस्काउंट परसेंटेज आएगी, और इन दोनों की बेस पे हम कैलकुलेट करेंगे डिस्काउंटेड अमाउंट क्या है। तो calculated measure versus calculated column इस तरीके से हम देख सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको थोड़ा सा और डिटेल में देखें तो DAX measure versus DAX column होता क्या है। डेफिनेशन में अगर हम जाएं तो a dynamic calculation evaluated in the context of query often affected by filter. ये सिंपल एक मेजर होती है बेसिकली जो फिल्टर्स के साथ हम यूज करते हैं, और इस मेजर की एक वैल्यू आती है। यहाँ पे एक कॉलम आता है जिसकी डेफिनेशन हमने पहले भी देख ली है। फिर कैलकुलेशन कॉन्टेक्स्ट क्या होता है, ये पूरी की पूरी वैल्यू को इन टोटल करके एक रिपोर्ट के अंदर आपको फाइनल वैल्यू देता है। यहाँ पे क्या होता है, ये रोज के कॉन्टेक्स्ट को, यानी कि एक रो का कॉन्टेक्स्ट आया उसकी वैल्यू आ गई, दूसरी रो का कॉन्टेक्स्ट आया उसकी वैल्यू आ गई, तीसरी रो का आया उसकी वैल्यू आ गई, तो इस तरीके से ये हमारे पास आती है। फिर स्टोरेज क्या होती है, this is not stored in the memory, calculated on the fly when queried और डिस्प्लेड। ये हमारे पास मेमोरी में स्टोर नहीं होता ये वाला कॉलम और ये वाली वैल्यू, ना तो ये टेबल के अंदर स्टोर होती ना कहीं और पे। ये सिर्फ आपके पास एक कैलकुलेटेड मेजर होती है जो आप प्रिंट करवा सकते हैं whenever you want to print this into a dashboard.
लेकिन calculated कॉलम एक एक्स्ट्रा कॉलम होता है जो डेटा के अंदर, मॉडल के अंदर एज अ कॉलम या टेबल का पार्ट जो है वो ऐड हो जाता है और मेमोरी के अंदर भी चला जाता है, ठीक है। इसका यूज़ ये केस ये है कि आप इसको एग्रीगेशन के लिए यूज़ करते हैं, यानी कि टोटल, एवरेज सेल, पूरे महीने की सेल, पूरे साल की सेल, और यहाँ पे आप प्रोडक्ट कैटेगरीज वगैरह को यूज़ करते हैं, प्राइस का डिस्काउंट वगैरह को यूज़ करते हैं और कॉलम को सेपरेटली आप ऐड कर देते हैं। यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है बेसिकली मोर एफिशिएंट होती है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आपकी मेमोरी जो है वो सिर्फ कैलकुलेट करने के लिए यूज़ होती है, दैट्स इट। यहाँ पे आपकी मेमोरी जो है वो एफिशिएंट नहीं होती because you are pre calculating and sorting some kind of data here. ये फिल्टर पे डिपेंड करता है, ये इंडिपेंडेंट होता है फिल्टर पे। एग्जाम्पल इसकी ये है जो मैंने आपको पहले भी दिखा दी है, विच इज दिस वन। आप टोटल सेल को कैलकुलेट करते हैं ऐसे और calculated कॉलम को ऐसे। सेम एग्जाम्पल आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, total sale and discounted amount. Then reusability क्या है, can be reused in different visuals. आप मल्टीपल डैशबोर्ड्स में इन्हें यूज कर सकते हैं। ये वाला फिक्स होता है, जब एक दफ़ा क्रिएट कर दिया गया you can not change that until unless you change the formula, लेकिन वैल्यूज आप चेंज नहीं कर पाएंगे because this is a kind of static column. ये डायनामिक है, ये स्टैटिक है। फिर यहाँ पे एग्रीगेशन होती है, typically use for aggregation results, ये एग्रीगेशन के लिए यूज नहीं होता। फिर कैलकुलेटिंग, कैलकुलेशन टाइमिंग क्या है, this is calculated at query time when the data is displayed in the report, तब भी ये कैलकुलेट होता है। ये वाला जब भी आपने डेटा बनाना है, डेटा लोड करना है, तब कैलकुलेट होगा। इसका मतलब ये हुआ calculated कॉलम के लिए आपको मेमोरी ज़्यादा चाहिए। अगर आपका डेटा बहुत बड़ा है तो मल्टीपल columns को कैलकुलेट मत करें जब तक ज़रूरी नहीं है, ठीक है। जब तक ज़रूरी है तब तक कैलकुलेट करते जाएं। यहाँ पे DAX मेजर को आप तभी कैलकुलेट करते हैं जब फाइनल रिपोर्ट के अंदर आपने किसी चीज़ को ऐड करना होता है। अब DAX के अंदर, data analysis expression के अंदर आपके पास दो मेजर किस्म की measures होती हैं। एक मेजर जो है DAX मेजर एक फाइनल वैल्यू का नाम है, तो इसकी भी आगे दो टाइप्स हैं। एक को बोला जाता है एक्सप्लिसिट मेजर, एक को बोला जाता है इम्प्लिसिट मेजर। ये दोनों measures बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं whenever you are dealing with DAX। क्यों ज़रूरी हैं अभी आप देखेंगे। एक्सप्लिसिट मेजर ये होती है कि ये मैनुअली क्रिएट की जाती है, कैलकुलेट की जाती है, defining DAX formula by the user. आप खुद से क्रिएट करते हैं based on your own formula कि मैंने ये वाली टोटल सेल चाहिए मुझे, मुझे ये वैल्यू दो, इसको बोलते हैं एक्सप्लिसिट मेजर। फिर कुछ होती हैं इम्प्लिसिट measures. इम्प्लिसिट measures क्या होती हैं, जब भी आप कोई डेटा की रिपोर्ट बनाते हैं वो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करके आपके पास आ जाती हैं। For example, an automatically generated calculation created by dragging into the field into visual and applying default aggregation. इसको बोला जाता है implicit measure. ये है explicit measure, ये implicit measure है। Explicit और implicit की अगर आपको मैं एग्जाम्पल दिखाऊं तो हम अपने Power BI के डेस्कटॉप पे चले जाते हैं और वहाँ पे जाके इसकी एग्जाम्पल जो है वो डिटेल में देखते हैं। यहाँ पे मैंने अपने Power BI को ऑन कर लिया और ये मेरे पास कुछ ही सेकंड्स के अंदर ऑन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट measures मैं दिखाने वाला हूँ। अगेन measures होती हैं simple final one value, calculated measures, one value वो एक्सप्लिसिटली यानी कि आप खुद से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, इम्प्लिसिटली यानी कि अंदर ही Power BI खुद ब खुद भी कैलकुलेट करता है whenever you are dragging something. और इसकी एग्जांपल प्लॉट्स के अंदर मैंने आपको कई दफ़ा दिखाई है अपने पिछले लेक्चर्स के अंदर, ठीक है। अब अगर आप लोग इन दोनों चीज़ों को मल्टीपल वे में देखना चाहते हैं, now we are going to look into it. यहाँ पे अगर आप गौर करें, हमारे पास एक प्लॉट्स का जो आ, मेरी Power BI की फ़ाइल थी जो पिछले लेक्चर्स के अंदर मैंने आपको दिखाई है, ये कैसी दिखती है, किस तरीके से दिखती है। अगर आप codanics डॉट कॉम पे जाएँ, codanics डॉट कॉम, और वहाँ पे जाने के बाद अगर आप कोर्सेज में जाएँ, ये कोर्सेज में आगे डेटा एनालिसिस का समर बूट कैंप जो है हमारा, नीचे आ जाएं, Power BI का पार्ट थ्री जो है बेसिकली यहाँ पे इस जगह पे आपको जितने भी मैंने columns बना के दिखाए हैं, बाकी चीज़ें बना के दिखाई हैं, मैप्स बना के दिखाए हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और उसकी ये वाली फाइल थी। से फॉर एग्जांपल जब हमारे पास वाटरफॉल चार्ट आया था, या मैं इसको थोड़ा सा पीछे चले जाता हूँ बार चार्ट पे, आप गौर करें कि जब हमने बार चार्ट बनाया था, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, तब हमने यहाँ पे अगर आप गौर करें, यहाँ पे वाई एक्सिस पे हमने जो भी वैल्यू टिप्स की या टिप्स का बिल हमने यहाँ पे लिया था, तो उसका ऑटोमेटिकली यहाँ पे डिफरेंट किस्म की वैल्यूज कैलकुलेट हो गई थी। ये समराइजेशन जो है, एवरेज आ गया था, मीन आ गया था, मीडियन आ गया था, सम आ गया था। So these are called implicit measures. ये है वो मेजर जो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करता है कोई भी एक डेटा ऑटोमेटिकली। अब यहाँ से अगर मैं वाई एक्सिस से जो वैल्यू है उसे रिमूव करता हूँ, जो एवरेज ऑफ टोटल बिल है, ठीक है, ये देखें यहाँ पे टिप्स, टिप्स के डेटा में टोटल बिल जो वैल्यू है, मैं इसको कैंसिल करता हूँ। यहाँ पे ये हमारा टिप्स का डेटा था, मैं यहाँ से टोटल बिल को उठा के वाई पे ड्रैग करता हूँ। जैसे मैंने ड्रैग किया, ये ऑटोमेटिकली सम इसने कैलकुलेट कर दिया। दैट इज एक इम्प्लिसिट मेजर ऑटोमेटिकली जो क्रिएट हुई है, ठीक है। And this implicit measure is very known I would say. क्यों? क्योंकि ये ऑटोमेटिकली क्रिएट हुई है। इसको आप एवरेज में भी कन्वर्ट कर सकते हैं and you will see the change here. ये है एक इम्प्लिसिट मेजर। अगर आप खुद से कोई मेजर कैलकुलेट करें तो आपके लिए वो मेजर क्या होगी, वो हो जाएगी कौन सी मेजर हो जाएगी, एक्सप्लिसिट मेजर, ठीक है। एक्सप्लिसिट मेजर का भी आपको पता चल गया और इम्प्लिसिट मेजर का भी। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, फॉर एग्जांपल होम पे जाएं, होम पे जाने के बाद आप यहाँ पे आ जाएं, ये आपके सामने टॉप पे न्यू कैलकुलेशन पड़ी है, न्यू मेजर पड़ी है, ठीक है। और ये न्यू मेजर या क्विक मेजर भी आप देख सकते हैं। ये हैं वो मेजर्स जो आप एक्सप्लिसिटली दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं न्यू मेजर पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं न्यू मेजर पे क्लिक करूंगा, you will see कि हमारे पास ये मेजर ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गई है। आप इसके ऊपर क्लिक करके आप इस मेजर को देख सकते हैं कि आपने किस तरीके से इसको ऐड करना है। आप ऑर्डर्स में ऐड करना चाहते हैं, आप टिप्स में ऐड करना चाहते हैं, कहाँ पे ऐड करना चाहते हैं। इवन दो अगर आप डेटा के ऊपर।
यहाँ पे जाके इस जगह पे क्लिक करते हैं और न्यू मेजर पे चले जाते हैं, तो आपके पास एक नई मेजर आ जाएगी टिप्स के अंदर। मैं न्यू मेजर पे क्लिक करता हूँ, जैसे मैंने क्लिक किया you will see that measure here. ये है जी वो मेजर, ये आपके सामने मेजर आ गई है। अब आपने क्या करना है, इस मेजर का कोई नाम रख लें। फॉर एग्जांपल मैं इसे बोल देता हूँ एवरेज, एवरेज रखा। अब आपने क्या करना है, बेसिकली इस मेजर के अंदर एवरेज काउंट करनी है किसी एक चीज़ की। लेट्स सी, आप वो फॉर्मूला लिखते हैं, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एवरेज। एवरेज लिखने के बाद मैंने डेटा सेट यहाँ से चूज करना है, मेरा डेटा है टिप्स का, सो मैं टिप्स के डेटा का कॉलम चूज करता हूँ टोटल बिल, और ये इंटेलिसेंस है इनसाइड Power BI जो ऑटोमेटिकली आपको DAX के फंक्शन को यूज करने का बताती है। मैं टोटल बिल को क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आप देखें कि मेरे पास ये एक्सप्रेशन लिखा गया है एवरेज, यहाँ पे मैं अंडरस्कोर टोटल बिल कर देता हूँ, ठीक है। जैसे मैं इसको यहाँ पे क्लिक करूँगा, कमिट करूंगा या मैं एंटर प्रेस करूंगा, ये वाली मेरी मेजर ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो जाएगी, समथिंग लाइक दिस। और ये जैसे मेरे पास आई, आप देख सकते हैं कि ये एवरेज मेजर मेरे पास आ गई है। This is a new measure. मैं इस पर अगर चेक मार्क लगाऊंगा तो ये मेजर मेरे पास आप कहीं पे भी इसे शो करवा सकते हैं अपने पूरे डैशबोर्ड के अंदर, डैशबोर्ड के अंदर भी और कहीं पे भी। और जैसे मैंने उस पर क्लिक किया, you are looking here a measure, जहां पे मेरे पास ये डेटा आ चुका है, average of total bill is this one, और उसका पूरा डेटा मेरे पास यहाँ पे आ चुका है। इसके अलावा मैं क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ से कोई भी एक, अ, जो है वो कार्ड उठा सकता हूँ। जैसे मैंने ये वाला कार्ड उठाया, I will add this card here, और इस कार्ड में मैं एवरेज मेजर को ऐड करने की कोशिश करता हूँ। ये आ गई मेरे पास एवरेज मेजर। ये है explicit measure, this is not implicit measure, ये एक्सप्लिसिट है और ये कैलकुलेटेड मेजर है। This is only one value जो मेरे पास आई है एवरेज की बेस पे, ठीक है। अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो ये एवरेज है। आप इसी को यहीं से चेंज करके इसको डिफरेंट और वैल्यूज में चेंज नहीं कर सकते जैसे आपने किसी और को किया था। क्यों? क्योंकि इसका फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है एवरेज, ठीक है। ये हमने एवरेज का फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है। दिस इज DAX expression, ये है DAX, ये वाली लाइन है DAX. अगर आप एवरेज की बजाय सम चाहते हैं तो वो भी आ जाएगा। यहां पे आपको लिखना पड़ेगा सम। ये मैंने सम लिखा, एंटर किया, ये मेरे पास सम की वैल्यू आ जाएगी। And you see automatically it's being changed, 4.83 total bill है हमारा। सो आई मीन टू से कि आप अगर कोई भी चेंज चाहते हैं, you can actually do that change by just changing the formula, ठीक है। तो मैं इसको एवरेज में कन्वर्ट कर देता हूँ एंड बिलीव मी बहुत ही आसान है फॉर्मूला लिखना और कैलकुलेटेड मेजर को लेके आना। अब एक और काम करते हैं, हमने कैलकुलेटेड मेजर तो देख ली, हमारे पास जो एक और चीज़ थी जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं वो है कैलकुलेटेड कॉलम, कि DAX expression में कैलकुलेटेड कॉलम कैसे लेके आना है। अब इसी एक डेटा के अंदर जो पिछला हमने टिप्स का इंपोर्ट किया हुआ था, हम कैलकुलेटेड कॉलम को कैलकुलेट करेंगे। वो कैसे करेंगे? I will go back to my other screen. यहाँ पे आप देखें हमारे पास ये है डेटा, टिप्स का डेटा है, ठीक है। इसी डेटा के अंदर मैं थोड़ा सा इसे जूम इन करता हूँ।
ये डेटा के अंदर मैं इन तीन डॉट्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देखें न्यू कॉलम आ गया। मैं न्यू कॉलम पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देखें कि मेरे पास एक नया कॉलम आ गया, ठीक है, यहाँ पे। और यहाँ पे चेक करें कॉलम का मेरे पास पूरे का पूरा फॉर्मूला आ रहा है लिखा हुआ, दिस इज द फॉर्मूला। ठीक हो गया। अब इसको मैं कुछ भी नाम दे सकता हूँ। अगर मैं टिप्स के डेटा को जानता हूँ तो मेरे पास टिप है और टोटल बिल है, ठीक है। तो एक मैं कॉलम ऐसा बना सकता हूं जिसका नाम हो अमाउंट। बिल की बजाय मैं यहां पे लिख देता हूं टोटल अमाउंट, ठीक है, इक्वल टू ये होगा। हम कैसे करेंगे, फॉर एग्जांपल सम, अगर मैं सम लिखूं या सम एक्स लिखूं, वी विल सी दैट कि कौन सी चेंज आती है। सम मैं लिखता हूं, सम लिखने के बाद यहां पे मैं टिप्स का कॉलम जो है टोटल बिल का, इसको ऐड करता हूं, प्लस लगाता हूं। आप मुझे बताएंगे कि ये मैं ठीक लिख रहा हूं या गलत लिख रहा हूं। टिप मैं दोबारा से लिखता हूं और मैं यहां पे टिप को ऐड कर देता हूं, फॉर्मूला बंद कर देता हूं। अब आप गौर करें यहां पे मेरे पास रेड लाइन आ गई है, एक रेड लाइन आ गई है ना यहाँ पे। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो मैंने फॉर्मूला लिखा है, मैंने सम भी ऐड कर दिया और ब्रैकेट भी लगा दिया और बीच में प्लस भी कर दिया। This is not how it should work. तो हमें क्या करना है, ये ब्रैकेट रिमूव करनी है, यहां से सम को रिमूव करना है, and now that red line has gone. Reason behind that, क्योंकि फॉर्मूले के अंदर सिर्फ एक ऑपरेटर हमने यूज किया है, दिस वन, ये ऑपरेटर यूज किया है प्लस का। लेट्स सी कि ये किस तरीके से काम करती है। अगर ये एरर देगा वी विल सी दैट। इस कॉलम का नाम हमने रखा टोटल अमाउंट। मैं यहाँ पे कमिट पे क्लिक करता हूँ and hopefully we have a new column called total amount, और इस कॉलम के अंदर हमारे पास सारी की सारी डिटेल मौजूद हैं। अगर आप टेबल व्यू में जाएं then you have that column here as well. ये है जी कैलकुलेटेड कॉलम जो आपका DAX के फंक्शन को यूज करके आया, जिसका नाम है टोटल अमाउंट। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपके पास डिफरेंट किस्म की वैल्यूज जो हैं वो यहाँ पे आ रही हैं, ठीक है। और ये वैल्यूज क्या हैं, ये बेसिकली जितनी टिप किसी ने दी है प्लस आपका टोटल बिल, यानी कि this plus this, this is how you can create a new column. ये है जी न्यू कॉलम, और इस वजह से आप देखें कि रो का कॉन्टेक्स्ट आया है। ये दोनों चीज़ें इस रो में जमा होकर यहाँ पे आंसर आया, ये दोनों चीज़ें यहाँ पे जमा होकर यहाँ पे आंसर आ गया, ये दोनों चीज़ें यहाँ पे जमा होकर यहाँ पे आंसर आ गया, ठीक है। यहाँ तक अब आपको समझ आ गई होगी कि कैलकुलेटेड कॉलम क्या है एंड कैलकुलेटेड मेजर क्या है, इम्प्लिसिट मेजर क्या होती है और एक्सप्लिसिट मेजर्स क्या होती हैं, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ तक? होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा। अब आपको ज़्यादा समझ आएगी कि हम DAX का फंक्शन या फॉर्मूले किस तरीके से यूज़ करते हैं। I'll go back here.
अब एक और चीज़ फार्मूला यूज़ करने के लिए हमें कॉन्टेक्स्ट देखना पड़ता है, ठीक है। रो का कॉन्टेक्स्ट क्या होता है, जैसे अभी हमने प्लस का साइन यूज़ किया, आप इसमें, अम, मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं, you can do a lot of other things, ठीक है। आप एक नया कॉलम ऐड कर सकते हैं डायरेक्टली एक फॉर्मूला लिख के, यानी कि सेल्स के कॉलम, अ, सेल्स के डेटा के अंदर टोटल प्राइस एंड बाकी चीज़ें। फिर इसी तरीके से फिल्टर कॉन्टेक्स्ट होता है कि टोटल सेल आप लिख के इक्वल टू सम लिख के ये वाला पूरे का पूरा फॉर्मूला लिख देते हैं। सो ये कॉन्टेक्स्ट इन DAX होते हैं। रो कॉन्टेक्स्ट होता है जिसे हम कैलकुलेटेड कॉलम बोलते हैं, एंड फिल्टर कॉन्टेक्स्ट होता है जिसे हम कैलकुलेटर मेजर बोलते हैं। Then we have using common DAX functions, जिसमें सम का फंक्शन है, जैसे मैंने अभी आपको बताया टोटल सेल हमने देखी थी जिसके अंदर हमने टोटल बेनिफिट या टोटल अमाउंट देखी थी, सम करके एक की वैल्यू निकाल ली। फिर हम कैलकुलेशन कर सकते हैं। कैसे कैलकुलेशन करते हैं, कोई भी एक ईयर की भी सेल हम देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारे पास जो सेल है वो आ रही है। There are many other function जो हम आने वाले दिनों में, आने वाले लेक्चर्स में यूज़ करेंगे। Then we have if function. If functions भी लगा सकते हैं कि एक कॉलम नया ऐसा बनाओ डिस्काउंटेड प्राइस का, अगर उसकी सेल ग्रेटर देन ज़ीरो है, सेल का मल्टीप्लिकेशन दे दो पॉइंट नाइन से, यानी कि टेन परसेंट सेल है, फिर आपके पास बाकी अमाउंट आ जाएगी, तो फाइनल डिस्काउंटेड प्राइस आ जाएगी अगर टेन परसेंट सेल है किसी पे। फिर इसी तरीके से सम एक्स फंक्शन है which shows sales and sale quantity और सेल्स प्राइस को, और ये इटरेशन करता है थ्रू रो बाय रो। जब आप सम एक्स यूज़ करेंगे इसका मतलब है सारी की सारी रोज़ पे ये कॉलम लगे, ये वैल्यू लगेगी। जब आप सम यूज़ करेंगे दैट मीन्स ये आपका एक फिल्टर है जो यूज़ हो रहा है और आपके पास कैलकुलेटेड मेजर आएगी। Then after that you have nested DAX methods as well. आप एक ही कॉलम के अंदर नेस्टेड फंक्शंस को भी यूज़ कर सकते हैं, यानी कि सम एक्स है यहाँ पे, इन दोनों का सम है, फिर आपके पास मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेटर है, and then you have a subtraction operator as well here, यानी कि इसमें से ये माइनस करो, उसको मल्टीप्लाई करो क्वांटिटी से, and then you have your sales here. So at the end आपके पास फिर आप उसका पूरे का पूरा कॉन्टेक्स्ट आ जाएगा, ठीक है। सो यूजुअली हमारे पास, अ, कई स्टेप्स होते हैं DAX को यूज़ करने के, कुछ स्टेप्स मैं आपको बताता हूँ। अब एक बात याद रखिएगा, DAX सीखना लगता आसान है, लेकिन जब आप इसकी सेंस बनाने लगते हैं इन डेटा एनालिटिक्स कोर्सेज या Power BI या एक्सेल के अंदर, उस वक्त थोड़ा सा मुश्किल लगता है। रीज़न बिहाइंड दैट, क्योंकि आपको फंक्शन यूज़ करने का पता चल जाता है, but where to use those function is important, how to use is not really important, क्योंकि वो चैट जीपीटी से भी पता चल जाएगा आपको, बाकी चीज़ों से भी पता चल जाएगा। Where and why to use is important. जैसे अब मैंने टोटल अमाउंट निकाली, उसका कोई मकसद होगा ना पीछे, वो मकसद क्या है कि आपके पास बिल आई है, फिर उन्होंने टिप भी दी है, उससे आपका टोटल रेवेन्यू आ गया कि आपके पास कितनी अमाउंट आई है, ठीक है। ऑफ कोर्स उसका टिप का और बिल का पार्ट सेपरेट है। फिर आप ये भी देख सकते हैं कि अगर सिंगल पर्सन को ही आया, उसकी टिप कितनी थी। So you can do multiple kind of tasks in the same data model, और वो डेटा मॉडल जो है बार-बार आप यूज़ कर सकते हैं। इसको एक्सपेंड करते हुए मैं यहाँ पे बताता हूँ, there are few steps to use DAX method which are important. सबसे पहला है चूज द राइट फंक्शन। आपको पता होना चाहिए कि मैं जो फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ मेजर के लिए करना चाहिए मुझे यूज़ या calculated कॉलम के लिए? अगर करना है तो उसका मकसद क्या है, why do I need to use that? एमी शुगल मेले के लिए नहीं करना, you need to know कि इसका एंड रिजल्ट क्या है। If I am using some kind of calculated measure, उसका एंड रिजल्ट क्या है। इसकी एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखें, ये मैंने टोटल बिल यहाँ पे जो है उसको कैलकुलेट किया है पूरे के पूरे डेटा का। इसका एक मकसद है, वो मकसद ये है कि मेरे पास जो एवरेज टोटल बिल बनता है 19.79 बनता है, ठीक है। यानी कि मेरे पास जो एवरेज एक बिल है वो 19.79 है एक कस्टमर का बिल, ठीक है। और अगर मैं इसी चीज़ को एवरेज की बजाय सम कर दूं, सम कर दूं, then I will have different result. तो मेरे पास टोटल बिल जो है वो 4.83 किलो यानी कि के यानी कि थाउजेंड में है, यानी कि चार हज़ार तिरासी रुपये या आठ सौ तीस रुपये बिल है वो। So this is how you can calculate your bills, और आप इस तरीके से उसकी कुछ सेंस बना सकते हैं। अगर आपसे सेंस नहीं बनती, that means you need to work hard on data analysis skills. यहाँ पे आपने पहले राइट फंक्शन को यूज़ करना है, then you have to define the scope, जिसको हम कॉन्टेक्स्ट बोलते हैं। Understand the filter और row context in which the function will operate, this will impact the results of your calculation. ठीक है, आपको पता होना चाहिए why are you using और उसका मकसद क्या है and why what are the end results you are getting out of it. ठीक है, यूज़ द करेक्ट सिंटैक्स। अगर आपको सिंटैक्स करेक्ट यूज़ नहीं करने आती then it's not a big deal. उसकी रीज़न क्या है कि आपको Power BI जो है वो इंटेली कोड या इंटेलिसेंस के थ्रू बताता रहता है कि क्या करना है। जैसे मैंने यहाँ पे एवरेज का फॉर्मूला लिखा, इसने ऑटोमेटिकली मुझे आगे हिंट देना स्टार्ट कर दिए थे कि आपने क्या लिखना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं दोबारा से जाता हूँ, इसको जूम इन करता हूँ, ये मैंने एवरेज टोटल बिल लिखा था, मैं यहाँ पे सिर्फ एवरेज लिखूंगा, फिर ये मुझे ऑटोमेटिकली अगली जो अगला आने वाले फंक्शन का एक्सप्रेशन का पार्ट है वो बताएगा। एवरेज ऑफ टोटल बिल मैं निकालूंगा और इसको मैं ब्रैकेट को बंद करूंगा, एंटर करूंगा and here you will see the change. ये आ गया 19.79। This is how you play with the syntax. और अगर आपको सिंटैक्स में कमांड आ जाए देन इट्स वेरी ईजी। क्यों? क्योंकि आपको बहुत कुछ याद नहीं रखना पड़ता, इंटेली कोड आपको खुद ब खुद ये चीज़ें देता है। फिर आपके पास है test, test and validate. Multiple time अपने DAX expression को यूज़ करें और DAX expression को यूज़ करते वक्त उन्हें मल्टीपल तरीकों से इस्तेमाल करते वक्त आप डेटा को इंटरेक्ट करके देखें कि क्या कुछ चेंज आ रही है या नहीं आ रही। अब होगा क्या, हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर DAX को एक प्रोजेक्ट पे यूज़ करेंगे बाकायदा, और DAX के थ्रू एक्सेल में प्लस Power BI में हम प्रॉपर कंप्लीट प्रोजेक्ट करेंगे और DAX की फंक्शनैलिटी को और भी एक्सप्लोर करेंगे। अगर आप रेडी हैं उसके लिए तो please write down in the comment section. Like नहीं किया तो press like button now, it will help us by the way, क्योंकि अगर आप सीख रहे हैं DAX को, बिलीव मी, वो भी urdu और hindi देसी ज़ुबान के अंदर विद एग्जाम्पल्स, विद हैंड्स ऑन प्रैक्टिस। तो ये आपका हमारे पे एहसान होगा if you can press the like button and write down your comments in the comment section. Secondly, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो please go ahead and subscribe our channel. हम जुमा, हफ्ता और इतवार को तकरीबन 9 बजे के करीब लाइव आते हैं और डिस्कॉर्ड का और हमारे व्हाट्सएप का जो चैनल है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया, आप हमें ज्वाइन करके लाइव अपडेट्स भी ले सकते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट किया जाएगा, डेटा कैसे उठाना है, कहाँ से उठाना है, कैसे इंपोर्ट करना है Power BI के अंदर, and then how we can actually express that data by using data models, और DAX को यूज़ करके हम उस डेटा को क्लीन भी करेंगे, प्रिपेयर भी करेंगे, डेटा की नई से नई आइटम्स भी क्रिएट करेंगे, एंड वही काम मैं आपको एक्सेल में भी करके दिखाऊंगा from A to Z project, और डैशबोर्ड भी हम बनाने वाले हैं। सो DAX को यूज़ करके Power BI और एक्सेल के अंदर आप बहुत कुछ करने वाले हैं। अपना ख्याल रखें, क्यों? क्योंकि आने वाले दिनों में आप ये सारी चीज़ें सीख के और भी इंशाल्लाह एक्सपर्ट हो जाएंगे। एक लास्ट अनाउंसमेंट मैं यहाँ पे कर दूँ, उसके बाद हम जो है वो मूव करते हैं ऑन नेक्स्ट थिंग। हमारा अगर आप यूट्यूब पे जाएं, यूट्यूब Codanics पे जाने के बाद यहाँ पे प्लेलिस्ट में जाएं, तो प्लेलिस्ट में जाने के बाद आप यहाँ पे Power BI लिखेंगे तो आपके पास ये Power BI की कंप्लीट प्लेलिस्ट आ जाएगी। इसके अंदर हमारा सारे का सारा Power BI का कोर्स अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट। और अगर आप एक्सेल लिखते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारा दो प्लेलिस्ट है, आप नीचे वाली से स्टार्ट करें which is this one for beginners and this is for a bit advance level. ये 84 वीडियोस की प्लेलिस्ट है, आप यहाँ पे जाके प्रॉपर वे में सीख सकते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर DAX और बाकी फंक्शंस कैसे यूज़ करने हैं। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दें, अपना ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। कल को एग्जैक्टली तकरीबन 9 बजे हम दोबारा लाइव आएंगे, और अगर आप लाइव इस वीडियो को नहीं देख रहे, रिकॉर्डेड सेशन देख रहे हैं, सो आपका बहुत शुक्रिया है इस वीडियो को देखने का। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।